हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से हम आपका स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल टॉप 10 पर, जो आपको हर बार अलग-अलग 10 चीजों की जानकारियां देता है. अगर आप हमारे नए दर्शक हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ में बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए, तो आपको सबसे पहले उसकी ख़बर हो जाए. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं कि छुटिया आई नहीं और हम सब घूमने के प्लैन्स बनाने शुरू कर देते हैं, आपको आज मैं एक बात बता देना चाहता हूं, कि आप छुटियों में कहीं भी जाए, लेकिन नौर्थ इस्ट इंड कोई संस्कृती नहीं? हाँ, तो नौर्थ इस्ट इंडिया कल्चरलेस है, वेबात अलग है कि यहाँ पर हर कस्बे की अपनी एक अलग संस्कृती है, जिनमें से कुछ मैं आपको अभी बता देता हूं, शत्रियन रित्य जो आसाम की शान है, बैंबू डांस ये तो आप सब अचर को दर्शाते हैं, और लोग कहते हैं कि यहाँ सांस्कृतिक चीज़े नहीं है, कोई जोखिम भरा कार्रे नहीं, नौर्थ इस्ट इंडिया को हम सब आठ बहनों का समू मानते हैं, और यहाँ पर आपके मनरंजिन के लिए बहुत सारी चीज़े हैं, जैसे तसोम को ले युम्थांग घाटी, नूरांग फॉल्स, जो की एक बहुत रोमैंटिक जगा मानी जाती है, सियांग रिवर, जहां रिवर राफ्टिंग होती है, इन जगहों पर हाइकिंग, कैम्पिंग, स्काय टाइविंग, नाइट आउट वे नाइट कोंसर्ट जैसे मनरंज़क जो की उनिस्को की धरोहर है, जहां पर आप ऐसे ऐसे वन्नेजीव पाई जाएंगे, जो शायद ही कहीं और मिलते हैं, जो अपने आप में अधबुत हैं, क्योंकि यहां का वादावरन अंचुआ है और साफ है, काजी रंगा नैशनल पार भी यहां की शान बढ़ाते हैं, और जिनके अंदर आपको राइनो, लाल पांडा, बाग वे अलग प्रकार की बिल्लियां पाई जाएंगी, खाने की कोई समझ नहीं, लोग कहते हैं यहां पर खाना बहुत ही बे मेल, बे स्वाद वे बहुत मुश्किलों से ढूंडा जाता है, तो आज हम आपको बताते हैं सूखी मचली, मणिपूर और पहाणी जानवर वे और बहुत सारे जीव जो सिर्फ उसी एरिया में पाई जाते हैं, उन्हें खाने के उप्योग में लाया जाता है, तो अब आप ये मान सकते हैं कि उत्तरी भारत में दोनों तरह की शाकाहरी और मासाहरी भोचन वे तरल तो वहाँ जीवन कैसे चलता होगा, या फिर वहाँ जीवन ही नहीं है, वहाँ पर भी हमारे ही तरह की जिन्दगी चलती है, बच्चे स्कूल जाते हैं, लोग काम को जाते हैं और अपना जीवन खुशी से व्यतीत करते हैं, क्योंकि वहाँ पर हमारे देश के जवान हर पल हमारी सेवा में लगे रहते हैं, और वह जगा बिलकुल टेररिस्ट फ्री है, तो आप बिलकुल निश्चिन धोकर वहाँ घूमने जा सकते हैं, हर जगा जंगल ही जंगल, उत्तरपूर भारत में सिर्फ जंगल होने का दावा करने वाले लोग ये जान लें, कि वहाँ पर जंगल के अलावा भी बहुत सारे सुन्दर जगा हैं, जो कुदरत का सौन्दर्रे विखेरते नजर आते हैं, जिन में से कुछ हैं दवांग मोनेस्ट्री अरुनाशल प्रदेश, गुरु दोंगमार लेक सिक्केम, उनाकोटी हिल्स त्रिपुरा, वंतावंग फॉल्स मिज जूकव वैली नागलेंड, योकटाक लेक मनिपुर, इनके अलावा बहाँ पर लोग सिटी जैसे एरिया में रहते हैं, ना कि किसे जंगल की कुटिया में रहते हैं, पुर्वोत्तर के पहाडी स्टेशनों, गैंग टॉक, शिलॉंग, काली पॉंग, चेरापुंजी घुमन ये बेहद रोमानचक हैं, कोई बहतर एजुकेशन नहीं, मुझे अफसोस होता है, लोग कहते हैं, यहां के एजुकेशन सिस्टम अच्छा नहीं है, पर यहां बच्चे पढ़ाई में अच्छे नहीं है, परन्तो ये बताते हुए, मुझे बेहद खुशी और कर्व होता है कि यहाँ दो टॉप एजुकेशन फांडेशन के कॉलिज है पहला IAT गुवाटी, दूसरा IIM शिलॉंग जो कि अपने आप में बेहज जाने माने इंस्टिट्यूट्स है जिनके एड्मिशन के लिए हम और आप जैसे लोग निरंतर प्रयास करते रहते हैं इसके अलावा त्रिपरा जो नौर्थ इस्ट इंडिया का एक बाठ है उसका लिटरिसी रेट चरानवे तशामलव छे पांच है जो कि केरल के लिटरिसी रेट तेरानवे तशामलव नौ एक से ज्यादा था यहां तक की उच्च स्तर की शिक्षा प्राप्ट करने के बाद भी अगर आप अन्य भारतिये के लिए अच्छा व्यभार नहीं करते हैं तो शिक्षा का कोई मूल्ले नहीं रहे जाता कोई धरोहर नहीं उत्तरबुर्वी भारत में भी बहुत सारे धरोवर हैं जैसे नीरमहल, उजय यंत प्लेस, उना कोटी, सिब सागर आसाम, कैलाशार त्रिपुरा, जोवई में घाल्या, सुवाल कूची, हाजो आसाम इसके अलावा यहां बहुत ही खूपसूरत द्रिश्य हैं पानी के जरने हैं, कुवाटी, दावकी, हाफ लांग, जो कि शिलॉंग में एक हिल स्टेशन है, यहां और भी बहुत सारी धरोवर हैं परन्तु कुछ लोग हैं, जो इन्हें समझ नहीं पाते, और अपनी राय किसी भी बात पर बना लेते हैं, अपनी मन गड़त कहानिया बना लेते हैं यह एक खतरनाग जगा है, जी हां, यह एक खतरनाग जगा है यह इतनी खतरनाग जगा है, जहां पर आप जीरो वैली के नाइट कॉंसर्ट के लुथ फुटाते हैं नाइट शॉपिंग करते हैं, अरे ब्रधान मंत्री मुदी जी यहां आकर अपना अनुभव बढ़ाते हैं और यहां के संस्कुती और ना नश्ट हुए नेजर की सरहना करते हैं यहां का सिक्केम भारत का पहला और्गैनिक स्टेट भी है खराब रास्ते उत्तरपूर भारत के रास्ते बहुत ही मनरंजय सुहावने कहने में कोई बुराई नहीं होनी चाहिए चाहे वो रास्ता आप शिलॉंग से चेरा पुंजी जाने का हो या गोहटी से मौरे जाने का हो जो राहत से मिल चुका जाने का हो और सबसे खूबसूरत कालीन पहुचने जलूज जाने का हो इन सब प्रशनों के अलावा बहुत खूबसूरत रोड जिनके साथ साथ अधरक की प्रतिमाई, कुदरत की प्रतिमाई आपके सफर को और मनुरंजक और आपको और उत्साहित कर देती है तो दोस्तों, देखा आपने, हम ऐसे ही बिना किसी चीज़ को जाचे परखे, किसी की भी बातों पर यकीन कर लेते हैं जैसे कि कुछ लोग नौर्थ इस्ट इंडिया के बारे में ये मित बना कर चलते हैं तो इस वीडियो से आप अपने उत्तर पूर्ष भारत के बारे में अपने विचार को पदल सकते हैं हमारा आगरे है अगर आप कभी भी नौर्थ इस्ट इंडिया का प्लान बनाना चाहें तो बेशक पेधड़क बनाईए और वहां की हसीन वाधियों का आनंद उठाएं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं कि आपको नौर्थ इस्ट इंडिया का कौन सा पार्ट पसंद है तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपसे अगली बार अगली वीडियो में अगले टॉपिक पर फिर मुलकात होगी तब तक के लिए धन्यवाद